Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 7th of October 2021. तो गाइज आज है तारीख 7 अक्टूबर 2021 और है थर्सडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप लोगों को मालूम होगा मॉर्निंग में ये वाला वीडियो अपलोड नहीं हो पाया था, लेकिन अब यहाँ पर फाइनली मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ और डेफिनेटली रिकॉर्ड करने के बाद इसको मैं अपलोड भी कर पाऊंगा। ओके, तो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है आज के इस वीडियो में। सबसे पहले आर्टिकल में हम बात करने वाले हैं मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में। अभी इंडिया ने अपना सपोर्ट दिखाया है कि जो एंटार्क्टिका के अंदर मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज है उनको और ज़्यादा एक्सटेंड किया जाएगा। यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे ये मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज क्या होते हैं, इससे क्या फ़ायदा होने वाला है, इसको हम लोग जानेंगे। बाय the way यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूं, ये जो Daily Current Affairs का वीडियो है ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में 5 बजे अपलोड होता है। आज थोड़ा सा लेट हो चुका है तो इसको थोड़ा सा मैनेज कर लेना। मैंने आपको बताया था, इन्फॉर्म कर चुका हूँ कि आइज़ में स्वेलिंग हो रही थी, उस वजह से इसको मैं पब्लिश नहीं कर पाया। तो अब यहाँ पर फाइनली पब्लिश हो रहा है। यहाँ पर बहुत सारे आर्टिकल्स हम डेली बेसिस पर डिस्कस करते हैं जो कि हमारे यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। जितने भी आर्टिकल डिस्कस करते हैं बहुत ज़्यादा इनफ डिटेल्स में डिस्कस करते हैं कि कोई भी क्वेश्चन इन आर्टिकल्स के रिगार्डिंग प्रीलिम्स या मेंस में आएगा तो आप लोग उसको ईजिली सॉल्व कर पाओगे। आज का जो सेकंड आर्टिकल होने वाला है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। एस्ट्रो रोबोट के बारे में चर्चा हो रही है, तो अमेजन ने ये एस्ट्रो रोबोट को लॉन्च किया है। हम डिस्कस करेंगे इस रोबोट से क्या फ़ायदे होंगे, प्लस हमारे सिलेबस में रोबोटिक्स का क्या रोल है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल में हम बात करने वाले हैं drone based vaccine delivery model के बारे में। अभी हमने देखा है कि देखो ड्रोन्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है लगातार, और आज के टाइम पर बहुत सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं ड्रोन के रिगार्डिंग, क्योंकि बहुत ज़्यादा चर्चा में है। अभी पीएलआई स्कीम लाई गई ड्रोन्स के लिए, अभी आपको मालूम होगा ड्रोन्स के लिए एयर मैप स्पेस लाया गया है। उसके बाद यहाँ पर drones based vaccine delivery model भी आ चुका है। अभी हम लोग वैक्सीन को ड्रोन्स के माध्यम से डिलीवर करेंगे और साथ ही साथ ड्रोन्स का और भी चीज़ों में इस्तेमाल होता है वो भी मैं आप लोग को यहाँ पर बताने वाला हूँ। फिर उसके बाद फोर्थ आर्टिकल में हम डिस्कस करेंगे नोबेल प्राइज मेडिसिन के सेक्टर में। मेडिसिन के लिए अभी नोबेल प्राइज दिया गया है हाल ही में, ये क्या पर्पस है इसके पीछे का हम लोग डिस्कस करेंगे। एग्जैक्टली हम लोग जानेंगे कि ये क्या इसका पीछे इनका काम किया गया है। ओके, मतलब इन्होंने ये क्या काम किया है जिसकी वजह से ये नोबेल प्राइज मिला, प्लस नोबेल प्राइज के रिगार्डिंग कुछ फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन हम लोग यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी चर्चा में आ चुके हैं जिनका नाम है श्यामजी कृष्ण वर्मा। ये कौन है, इनके बारे में डिस्कशन होगा, क्यों है ये चर्चा में, क्योंकि इस टाइप के आर्टिकल बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं यूपीएससी में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में, मैं अभी आपको बताऊंगा आगे। उसके बाद एट the last हम लोग इंडियन पी फोल के बारे में चर्चा करने वाले हैं, ये क्यों है न्यूज़ में, इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ गाइस आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Deepak Yadav Education, यहाँ पर जाकर फॉलो कर लेना। दोनों ही चीज़ों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ अभी आपको मालूम होगा 7 अक्टूबर और आज से नवरात्रि शुरू है, तो सभी लोगों को हैप्पी नवरात्रि। माता रानी आप सभी की जितनी भी कामनाएं उनको पूरा करें, ठीक है। क्योंकि सुबह हम लोग सही से विश भी नहीं कर पाए अच्छे से, क्योंकि मतलब प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा हो रही थी कि सही से मैं टैकल नहीं कर पा रहा हूँ। अभी ट्रीटमेंट चल रहा है इसका, लेकिन फिर भी यहाँ पर मैं अच्छे से चीज़ों के ऊपर फोकस नहीं कर पा रहा हूँ।
तो अभी फिलहाल यहाँ पर थोड़ा सा रिलीफ मिला है, उसके बाद मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ओके, तो बढ़ते हैं आगे। अब बात करते हैं हम लोग अपने रिवीजन की, क्योंकि यहाँ पर इस वीडियो की खास बात यह है कि हम लोग करंट इश्यूज़ को तो डिस्कस करते ही हैं, साथ ही साथ हम लोग अपने प्रीवियस डे का रिवीजन करते हैं। लेकिन आज आप लोग फटाफट खुद एक बार रिवाइज कर लेना। वैसे ही वीडियो लेट हो चुका है और ज़्यादा हमारा टाइम बेकार हो जाएगा, ठीक है। बाय the way Sunday को रिवीजन का वीडियो आता है, मैं वहाँ पर भी रिवाइज करवा दूंगा, इसको एक बार एक बार नज़र मार लेना आप लोग, ठीक है। चलो शुरुआत करते हैं आज के आर्टिकल्स को। आज का पहला आर्टिकल एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। देखो यहाँ पे बात करी गई है मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज के बारे में। एंटी एंटार्क्टिका के अंदर यहाँ पर जो मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं उसके लिए इंडिया ने अपना बहुत ज़्यादा सपोर्ट दिखाया है। आर्टिकल पीआईबी से लिया गया है, आप लोग नीचे पीआईबी का आर्टिकल देख पा रहे होंगे। देख पाओगे कि इंडिया ने अपना सपोर्ट इंक्रीज किया कि हम लोग एंटार्क्टिका एनवायरनमेंट को एक तरीके से प्रोटेक्ट करेंगे। वहाँ पर बहुत सारे एरियाज हैं जिनको मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज के अंदर लाया जाएगा, खासकर जो ईस्ट एंटार्क्टिका हो गया या वेडल सी हो गया, इन सबको मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज के अंदर लाया जाएगा। एंटार्क्टिका कहाँ पर है? एंटार्क्टिका बिल्कुल आपको साउथ पोल पर देखने को मिलेगा। साउथ पोल पर यह एंटार्क्टिका वाला रीजन है। अब यहाँ पर आप देख पाओगे वेडल सी ये वाला रीजन हो गया, प्लस यहाँ पर ईस्ट एंटार्क्टिका हो गया। इसको यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं कि मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज के अंदर इसको लाया जाए, प्लस यहाँ पर इससे काफ़ी हद तक इस इन एरियाज के अंदर प्रोटेक्शन मिलेगी। अभी आप लोग यहाँ पर देख पाओगे कि अर्थ का जो टोटल ओशन एरिया है उसका सिक्सटीन परसेंट एरिया आपको ये सदर्न ओशन का देखने को मिलेगा। ये भी आप लोग को ध्यान रखना है। मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज कौन से एरियाज होते हैं? देखो आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, ऐसे एरिया को एमपीए के अंदर डिक्लेयर कर दिया जाए जहां पर एक प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। वहां पर अब जैसे ही आप लोग एक प्रोटेक्टेड एरिया उसको डिक्लेयर कर दोगे तो वहां पर कुछ जो एक्टिविटीज़ वगैरह हैं उसको कम कर दिया जाएगा, एक्टिविटीज़ लिमिटेड हो जाएंगी, आप वहां पर कुछ काम कम कर सकते हो, ठीक है। जो भी रेगुलर बेसिस पर एक्टिविटीज़ चल रही थी वो कम हो जाएंगी ताकि उस एरिया को हम लोग प्रोटेक्ट कर सकें, वहाँ पर जो भी एक तरीके से हैबिटेट है उसको प्रोटेक्ट कर सकें। और यहाँ पर कोई छोटी मोटी जो रिसर्च एक्टिविटीज़ है वो हम लोग कर सकते हैं, रिसर्च के तौर पर जा सकते हैं, लेकिन ओवरऑल इस एरिया को प्रोटेक्शन देने की बात करी गई है। अब प्रोटेक्शन देंगे तो इससे फायदा क्या होगा यहाँ पे आप लोग जान पाओगे। देखो बहुत सारे फायदे देखने को मिलते हैं, आगे मैं आपको बताऊंगा, पहले आप लोग इसके बारे में जान लो। जो ये मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज हैं बेसिकली क्या है, देखो मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज को एस्टेब्लिश किया गया था साउथ ऑकने आइलैंड्स पर दो हज़ार नौ में, फिर उसके बाद रॉस रीजन पर इसको एस्टेब्लिश करा गया दो हज़ार सोलह के अंदर। अभी यहाँ पर तीन और प्रपोजल आ चुके हैं, तीन प्रपोजल मैंने आपको अभी बताया है, ईस्ट एंटार्क्टिका, वेडल सी और एंटार्क्टिका पेनिनसुलर। तो यहाँ पर ये तीन एरियाज है जिनको भी एमपीएस के अंदर लाया जा रहा है। अब एमपीएस के अंदर इनको लेकर आ जाएंगे तो इनको एक प्रोटेक्शन दी जाएगी, यहाँ पर जो भी एक्टिविटीज है, ह्यूमन एक्टिविटीज है, उनमें लिमिट लगाई जाएगी, उनको कम किया जाएगा। प्लस उसके बाद यहाँ पर जो भी एरियाज है उनको कंजर्व किया जाएगा, उनको प्रोटेक्शन दी जाएगी, वहां पर जो भी जानवर हैं, स्पीशीज हैं, उनको प्रोटेक्शन दी जाएगी। ये आप लोग ध्यान रख सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पर इसके पीछे का आइडिया है। अब देखो बात क्या करी गई है, आज के टाइम पर जरूरत क्या है हम लोग को मैरीन प्रोटेक्टेड एरियाज को एस्टेब्लिश करने की। देखो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
आज के टाइम पर ओशन एसिडिफिकेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, प्लस जो सी आइस है उसके अंदर बहुत सारे बदलाव हो रहे हैं। आज के टाइम पर क्लाइमेट चेंज बहुत बड़ा, आपको बहुत बड़ा इशू देखने को मिल जाएगा। क्लाइमेट चेंज की वजह से जो हीट वेव्स है वो बहुत ज़्यादा निकल रही है और इससे हमारा जो वेदर है वो काफ़ी हद तक बुरा होता जा रहा है। प्लस क्लाइमेट चेंज की वजह से सी लेवल भी राइज हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप, आपको देखने को मिल पाएंगी, ठीक है। जो यहाँ पर साउथ ओशन का, जो सदर्न ओशन का हेल्थ है बेसिकली यहाँ पर लगातार चेंज होता हुआ नजर आ रहा है। अब इन्हीं चीज़ों को देखते हुए इनको एक प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर करने की ज़रूरत है। वहाँ पर एक्टिविटीज़ वगैरह रोको, प्लस वहाँ पर जो भी इन्वेसिव स्पीशीज़ हैं उनको एक प्रोटेक्शन दो, क्योंकि उनकी जान को भी खतरा है। जैसे जैसे वहाँ पर जो एरिया है वो ख़राब होगा तो जो जानवर है वहाँ पर डेफिनेटली उनकी जान को भी खतरा आएगा। तो यहाँ पर आप कह सकते हो इन चीज़ों के रिगार्डिंग ये प्रोटेक्शन देने की बात करी गई है। I hope आपको ये क्लियर हो रहा है। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा ओवरऑल सिनेरियो है वो सब इस पर्टिकुलर कन्वेंशन के अंडर में हो रहा है। इस कन्वेंशन का नाम है C C A M L R, मतलब conservation of Antarctica marine living resources. मतलब यहाँ पर जो एंटार्क्टिक वाला एरिया है उसको एक तरीके से प्रोटेक्शन देने के लिए, उसको कंजर्व करने के लिए यहाँ पर एक कन्वेंशन है जिसके फ्रेमवर्क्स पर यह सारा काम चल रहा है, जिसके रूल्स एंड रेगुलेशंस पर काम चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो जो C C A M L R है, ये ध्यान रखना इसका सेक्रेटेरिएट कहाँ पर लोकेटेड है, होबार्ट, तस्मेनिया और ऑस्ट्रेलिया के अंदर इसका यहाँ पर जो सेक्रेटेरिएट है वो लोकेटेड है। प्लस एंटार्क्टिका मिशन की अगर हम बात करें तो इंडिया के बहुत सारे एंटार्क्टिक मिशन आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि यहाँ पर एक नया हम लोगों ने बेस कमीशन बनाया है 2015 में जिसका नाम है भारती। उसके बाद यहाँ पर इंडिया ने अपना एक सेकंड स्टेशन बनाया मैत्री, और उसका दक्षिण गंगोत्री आपको फर्स्ट इंडियन बेस देखने को मिलेगा जिसको एस्टेब्लिश किया गया था 1984 में। मतलब इंडिया के बहुत सारे एंटार्क्टिक मिशन हैं, ये भी आप याद रख सकते हो। प्लस यहाँ पर कुछ ट्रीटीज़ के बारे में बताया गया है, एक आइडिया इसके बारे में भी रख सकते हो। ये ट्रीटीज़ क्या है एग्जैक्टली? यहाँ पर कुछ रिलेटेड एग्रीमेंट्स हुए हैं जिन्होंने यहाँ पर एंटार्क्टिक के ट्रीटी सिस्टम को बनाया। कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, एक आप यहाँ पर आइडिया रख सकते हो। ये मैंने अलग से इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई है, पीडीएफ आपको मिल जाता है, वहाँ से आप लोग रीड अप कर सकते हो। लेकिन जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो हमने कवर कर लिया है। वो तीन एरियाज ऐसे हैं जिनको एक तरीके से एमपीएस के अंदर लाने की बात की गई है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल रोबोटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। रोबोटिक्स हमारा जो है सिलेबस का पार्ट है, जीएस पेपर 3 के अंदर आएगा। यहाँ पे बात करी गई है एस्ट्रो रोबोट के बारे में। आर्टिकल Indian Express का आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। हाल ही में जो अमेजन है इसने अपना एस्ट्रो होम रोबोट के बारे में सबको अनवील करके बताया है। और एक तरीके से जो रोबोट है ये कस्टमर्स के लिए बनाए गए हैं कि उनके अगर घर में छोड़ दिया जाए ये रोबोट तो एक पेट एनिमल की तरह काम करेगा, ठीक है। हालांकि यहाँ पर कुछ कंसर्न्स भी हैं, कंसर्न्स क्या होंगे वो भी मैं बताऊंगा। उससे पहले यहाँ पर इस एस्ट्रो रोबोट के बारे में जान लो। एस्ट्रो बेसिकली यहाँ पर होम सिक्योरिटी डिवाइस के तौर पर देखने को मिलेगा। ये यहाँ पे आपकी जो है घर की एक तरीके से प्रोटेक्शन करेगा ये। उसके बाद यहाँ पर बोला गया आपके घर में देखो इधर उधर ये घूमता रहेगा, ठीक है। उसके बाद जैसे आपका पेट एनिमल होता है उसी प्रकार से ये एक तरीके से पूरा का पूरा रोबोट देखने को मिलेगा। या फिर कोई अनयूजुअल थिंग आपके घर में होगी तो उसको डिटेक्ट करेगा, उसका पता लगाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर कोई ओनर अगर घर पे नहीं है तो उसके बाद भी यहाँ पर इसको रोबोट को आप घर में छोड़ सकते हो और ये पूरी तरह से देखभाली करता हुआ नजर आएगा। इस रोबोट के अंदर एक पेरिस्कोप है, पेरिस्कोप कैमरा मतलब इसके सर में एक कैमरा है, ठीक है। वो ऐसे बाहर निकलता है, फिर उसके बाद वो भी इधर उधर एरियाज की कैप्चरिंग करता है। इसके अंदर आपको स्मार्ट स्पीकर्स देखने को मिलेंगे, राइट सिक्योरिटी कैमरा देखने को मिलेगा और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वीडियोज़ प्लस यहाँ पर और भी चीज़ों को कैप्चर करता हुआ नजर आता है।
इसके ऊपर ना एक वीडियो अपलोडेड है यूट्यूब के ऊपर, उसको आप देख सकते हो। सिंपल सा टाइप करना एस्ट्रो रोबोट बाय अमेजन, तो वहाँ पर आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। उस वीडियो पे आपको और भी अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर रोबोट के बारे में डिस्कशन है एग्जैक्टली कि जो ये रोबोट है इसके अंदर काफ़ी सारे फीचर्स हैं। आप लोग घर पे नहीं हो तो आप इसको छोड़ सकते हो, एक पेट की तरह काम करता है, आपको सारी इन्फॉर्मेशन देता रहेगा। उसके बाद इंटरनेट के माध्यम से चलेगा। उसके बाद यहाँ पर कोई पीपल है तो उनके फेस को रिकग्नाइज कर लेता है, एकदम से एनालाइज कर लेगा, हाँ ये कौन है, ठीक है, ये घर वाला मेंबर है या फिर कोई बाहर का मेंबर है, तो उनको अच्छे से एनालाइज कर लेगा। तो ये रोबोट कुछ इस प्रकार का है, आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पर ये वाला एग्जैक्टली ये रोबोट है। ओके, उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो आज के टाइम पर इस रोबोट के रिगार्डिंग बहुत सारे इश्यूज हैं। दिक्कत क्या है? दिक्कत सबसे पहले यह है कि बहुत सारा डेटा ये कंज्यूम करेगा। अब डेटा कंज्यूम करेगा तो ऑब्वियसली बात है कहीं ना कहीं प्राइवेसी का कंसर्न देखने को मिलेगा। जैसे अमेजन एक एलेक्सा लेकर आया था जिसने वॉइस वाला वॉइस वगैरह की जो एक तरीके से डेटा है वो रिकॉर्ड किया था, उसी प्रकार से आपको ये अमेजन का अब एस्ट्रो रोबोट देखने को मिलेगा। यहाँ पर यह भी कहीं ना कहीं डेटा को बहुत ज़्यादा स्टोर करेगा, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर इस डिवाइस को हैक भी किया जा सकता है। दूसरा कंसर्न ये है, हैकिंग करने के बाद ये डिवाइस उल्टा ही काम करेगा, ऊपर नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो कंसर्न्स वाली बात भी है, यहाँ पर डेटा प्रोटेक्शन को लेकर भी चर्चा आती है, ठीक है। ये तो हमने बात करी एस्ट्रो रोबोट की, लेकिन एग्जाम में रोबोटिक्स से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें आ सकती हैं। रोबोटिक्स क्या होता है? बेसिकली रोबोटिक्स एक ब्रांच ऑफ इंजीनियरिंग है। यहाँ पर आप कह सकते हो कि रोबोट्स बना रहे हो, एक तरीके से एक इंटेलिजेंट मशीन्स को क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। और एक तरीके से यहाँ पर रोबोट एक ऑटोमेटेड ऑपरेटिंग मशीन है जो कि अपने आप काम कर रही है। ह्यूमन के एफर्ट्स हैं उनको रिप्लेस किया जा रहा है। मतलब हम लोग जो काम कर रहे हैं, हम लोग जो अपने एफर्ट्स लगा रहे हैं, अगर कोई रोबोट काम करेगा तो यहाँ पर आपके एफर्ट्स तो कम हो जाएंगे। मशीन के माध्यम से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। आज के टाइम पर आप लोग देख पा रहे होंगे छोटे छोटे काम के लिए बहुत सी मशीन्स देखने को मिलेंगी। जो रोबोटिक्स है आज के टाइम पर बहुत बड़ा रोल हो चुका है। देखो रोबोटिक्स के अपने एडवांटेजेस भी और डिसएडवांटेजेस भी हैं। हर सिक्के का दो पहलू होते हैं, ठीक है, एडवांटेजेस भी होते हैं, डिसएडवांटेजेस भी होते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, आप समझ गए होंगे क्या क्या एडवांटेजेस आराम से यहाँ पर आप लोग लिख पाओगे, कुछ भी आता है इसके ऊपर तो। तो यहाँ पर देखो रोबोटिक्स के अंदर क्या हो जाएगा, सबसे पहली बात मशीन है तो इसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी, ठीक है, एफिशिएंसी इंक्रीज होगी, क्वालिटी इंक्रीज होगी जो भी काम कर रहे हो। उसके बाद जो रोबोट्स है वो यहाँ पर काम कर सकता है बहुत आराम से। देखो बहुत सारे एनवायरनमेंट ऐसे होते हैं ना जहाँ पर ह्यूमन ह्यूमन है या फिर जो व्यक्ति है वो काम नहीं कर सकता, लेकिन उस एरिया में मशीन का हम लोग यूज़ कर सकते हैं, मशीन से काम कर सकते हैं। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। उसके बाद यहाँ पर बोला गया देखो रोबोट्स के अंदर और ज़्यादा कैपेबिलिटी होती है, ऑब्वियस ही बात है यहाँ पर इसको भूख नहीं लगने का और साथ ही साथ यहाँ पर इसको नींद नहीं आनी है, यहाँ पर सिर्फ बैटरी डालो और यहाँ पर बैटरी डालने के बाद इसको शुरू करो। तो यहाँ पर क्या है देखो कोई ऐसा यहाँ पर इसकी जो कैपेबिलिटी है वो ह्यूमन से ज़्यादा होगी, प्लस उसके बाद ना कोई इसके अंदर बोरिंग वगैरह जैसी चीज़ें देखने को मिलेंगी, प्लस यहाँ पर मशीन के थ्रू काम हो रहा है तो एक्यूरेसी से काम होगा, ऐसा हम लोग देख सकते हैं।
ये भी कहीं ना कहीं इसका एक एडवांटेज है। लेकिन साथ ही साथ डिसएडवांटेज भी देखने को मिलेंगे। डिसएडवांटेज में बोला गया, देखो रोबोट्स का जो यूज़ है ये कहीं ना कहीं बहुत खतरनाक भी हो सकता है अगर यहाँ पर इसका गलत इस्तेमाल किया जाए। इसको हैक करके इसका इस, इस कोई भी मशीन देखो इसको हैक करके आपके अगेंस्ट में इस्तेमाल किया जा सकता है, ये भी देखने को मिलेगा। प्लस जो सेफ्टी प्रोसीजर्स है यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सेफ्टी प्रोसीजर्स की। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है रोबोट्स के अंदर इमोशंस नहीं होते हैं, ठीक है, इनको आराम से हैक किया जा सकता है। उसके बाद यहाँ पर कॉस्टली काफ़ी होते हैं, पैसा भी ज़्यादा लगेगा। अब यहाँ पर हम लोग जो एस्ट्रो रोबोट की बात करें ये लगभग एक लाख के आसपास मिलेगा आपको अमेजॉन पर। उसके बाद यहाँ पर सर्विलेंस कंसर्न्स भी देखने को मिलेंगे, जैसे मैंने आपको बताया जो प्राइवेसी वगैरह की चीज़ें हैं वो भी एक तरीके से दिक्कत में आ जाती हैं यहाँ पर, क्योंकि डेटा स्टोर कर लेती हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। यहाँ पर आप कह सकते हो। और एक बहुत बड़ी दिक्कत यहाँ पर यह भी है कि देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं मशीन का जो यूज़ है वो लगातार बढ़ रहा है और ये ह्यूमन की जॉब्स को रिप्लेस करता हुआ नजर आए, एक कंसर्न वाली बात यह भी है, ठीक है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो ये कुछ डिसएडवांटेज हैं और ये डिसएडवांटेजेस हैं जो कि आपको क्लियर हो चुके होंगे, आई होप. ओके, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हेल्थ आता है जीएस पेपर टू के अंदर। बात करी गई है drone based vaccine delivery model के बारे में। अब यहाँ पर आप इसको आई ड्रोन भी बोल सकते हो। ड्रोन्स क्या होते हैं, इस प्रकार के आपको ये ड्रोन देखने को मिलेगा। इसके मदद से हम लोग वैक्सीन को डिलीवर कर सकते हैं, ठीक है, और वैक्सीन को डिलीवर किया जा रहा है। आर्टिकल आप देख पाओगे, पीआईबी का आर्टिकल है। यहाँ पर गवर्नमेंट जो है डायरेक्टली जो डेटा है वो पब्लिश करती है। न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हाल ही में जो ministry of health and family welfare है उन्होंने यहाँ पर इस drone based vaccine delivery model को लॉन्च किया है, ठीक है। और यहाँ पर आप कह सकते हो ड्रोन्स को क्या बोलते हैं हम लोग, अनमैन्ड एयरक्राफ्ट बोलते हैं। इसके अंदर कोई पायलट वगैरह होता नहीं है, ऑटोमेटिक इसको हम लोग रिमोट से कंट्रोल करके उड़ाते हैं, ये सब आपको मालूम होगा। अब यहाँ पर बोला गया जो ड्रोन्स है बेसिकली इसका आज के टाइम पर यूज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। अभी हम लोग ड्रोन्स के माध्यम से वैक्सीन को डिलीवर कर रहे हैं और बहुत सारे एरियाज़ के अंदर। देखो होता क्या है, भारत के अंदर जो ज्योग्राफिकल टेरेन है वो बहुत ज़्यादा टफ है, ठीक है। बहुत सारे एरियाज ऐसे हैं जहाँ पर हम लोग रीच नहीं कर सकते, लेकिन इस ड्रोन के माध्यम से उन एरियाज़ को हम रीच कर सकते हैं। ये एक फ़ायदा है इस ड्रोन का। उसके बाद आप कह सकते हो कि इसके बहुत इंपॉर्टेंस क्या है। इंपॉर्टेंस ये है कि आप लोग वैक्सीन के अलावा और भी चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल कर सकते हो। मेडिसिन के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हो। ब्लड सैंपल्स का अगर आपको कलेक्शन चाहिए या कलेक्ट करना है तो उसके लिए यहाँ पर आप ड्रोन्स का इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारे यहाँ पर चीज़ें को अंदर इस्तेमाल किया जा सकता है। हेल्थ केयर डिलीवरी करी जा सकती है या कोई भी हेल्थ सप्लाई है तो वो भी किया जा सकता है ड्रोन के माध्यम से। तो ड्रोन का रोल आज के टाइम पर बढ़ चुका है। प्लस उसके बाद ये तो हमने बात करी वैक्सीन, मेडिसिन और हेल्थ सप्लाईज के बारे में। अब बात करते हैं अदर पर्पस के लिए क्या इस्तेमाल हो रहा है। देखो बहुत सारे एरियाज के अंदर ड्रोन्स का इस्तेमाल मेडिसिन के लिए किया गया। उसके बाद बहुत सारे एरियाज में एग्रीकल्चर रिसर्च एक्टिविटीज़ के लिए किया गया है। और आपको मालूम होगा अभी तो यहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे, एक रिपोर्ट भी हमने डिस्कस की थी द हिंदू के अंदर, जो ड्रोन्स है उसका यूज़ किया जा रहा है सीडलिंग के लिए, एग्रीकल्चर सेक्टर में उसका यहाँ पर काफ़ी हद तक इस्तेमाल किया जाएगा। आने वाले टाइम पर ड्रोन्स का जो यूज़ है वो और ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग ध्यान रख सकते हो इसके बारे में। और यहाँ पर जितनी भी चीज़ें ये इंप्लीमेंट करी हैं वो है आई के द्वारा। यह है एक अपेक्स बॉडी इंडिया के अंदर। देखो इसका मेन काम है जो भी हमारा मेडिकल है उसके मेडिकल के अंदर रिसर्च करना, मेडिकल के अंदर रिसर्च कंडक्ट करना, तो ये सारा मेन काम होता है इसका। और इसको फंड कौन देता है, तो government of India fund provide करवाती है, आप लोग को ध्यान रखना है। आईसीएमआर क्यों चर्चा में था, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो क्योंकि आईसीएमआर ने यहाँ पर इस पूरे के पूरे मॉडल के बारे में बताया है कि यहाँ पर आप कह सकते हो कि इस वैक्सीन का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और सॉरी इस ड्रोन टेक्नोलॉजी का हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं और इस ड्रोन टेक्नोलॉजी से हम लोग वैक्सीन को हर एक जगह पर पहुँचा सकते हैं, क्योंकि भारत के अंदर बहुत सारे टेरेन्स ऐसे हैं जो कि काफ़ी हद तक हार्ड हैं, जहाँ पर हम लोग रीच नहीं कर सकते, लेकिन वहाँ पर ये ड्रोन पहुँच सकता है। तो ड्रोन प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा तरीके से आज के टाइम पर यूज़ हो रहा है। उसके बाद अगले आर्टिकल की तरफ आएंगे। अगला आर्टिकल साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। अभी आप लोगों को मालूम होगा लगातार नोबेल प्राइज़ दिए जा रहे हैं। नोबेल प्राइज़ अभी मेडिसिन के सेक्टर में दिया गया, फिर उसके बाद यहाँ पर फिजिक्स के सेक्टर में दिया गया और अभी केमिस्ट्री के फील्ड में भी दिया गया है। तो अगर हम बात करें नोबेल प्राइज़ यहाँ पर फिजियोलॉजी या फिर मेडिसिन की जो कैटेगरी में दिया गया है, ये दो व्यक्तियों को दिया गया। जो ये नोबेल प्राइज़ है बेसिकली एक जो मतलब मैं आपको मेडिसिन वाली बता रहा हूँ, मेडिसिन के अंदर एक व्यक्ति हैं डेविड जूलियस और दूसरे हैं आर्डेम पैटापोशन। तो यहाँ पर ये दो व्यक्ति हैं जिनको ये एक तरीके से नोबेल प्राइज़ मिला है। आर्टिकल डाउन टू अर्थ का आप लोग देख पाओगे, डाउन टू अर्थ के अलावा वेरियस न्यूज़पेपर इस आर्टिकल को कवर कर चुके हैं। अब यहाँ पर इन दोनों व्यक्ति ने क्या काम किया, एक ऐसी क्या चीज़ डिस्कवर करी है जिसकी वजह से नोबेल प्राइज़ मिला है। तो इन्होंने कुछ रिसेप्टर्स को डिस्कवर किया है। रिसेप्टर्स क्या होते हैं मैं आपके आपको समझाऊंगा। तो ये अलग अलग रिसेप्टर हैं जो कि आपके स्किन के अंदर, आपकी खाल के अंदर मौजूद हैं और इससे यहाँ पर आपके बॉडी के अंदर कैसा कॉन्टेक्शन होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप लोग यहाँ पर ये देख सकते हो, नोबेल प्राइज़ के बारे में बात कर लेते हैं। जो ये नोबेल प्राइज़ है बेसिकली एक स्वीडिश साइंटिस्ट थे अल्फ्रेड नोबेल, इनके नाम पर यहाँ पर नोबेल प्राइज़ देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद आप कह सकते हो नोबेल प्राइज़ जो है लगातार बहुत सारी फील्ड्स में दिया जा रहा है। केमिस्ट्री के फील्ड में, लिटरेचर, पीस, फिजिक्स, फिजियोलॉजी के फील्ड में दिया जाता है। बाद में यहाँ पर इकोनॉमिक्स को भी ऐड किया गया है, तो आप लोग ध्यान रखना इकोनॉमिक साइंस के अंदर भी यहाँ पर इस नोबेल प्राइज़ को दिया जाता है। तो ये कुछ सेक्टर्स है जहाँ जहाँ पर ये नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। अब हम बात करते हैं इन दोनों व्यक्ति ने क्या किया। इन दोनों व्यक्ति ने रिसेप्टर्स को डिस्कवर किया है। एक है डेविड जूलियस और दूसरे हैं आर्डेम पैटापोशन। डेविड जूलियस ने एक रिसेप्टर फाउंड किया है कि हमारे अंदर एक रिसेप्टर है जिसका नाम है टी आर पी वी वन, ठीक है। T R P V one जो ये रिसेप्टर है ये एक हीट सेंसिंग रिसेप्टर है। आपके स्किन के अंदर जो भी सेंस हो रहा है, मान लो कोई गर्मी हो रही है, ठीक है, गर्मी के कैसे पता चलेगी आपके बॉडी के अंदर, आपके स्किन के माध्यम से, ठीक है। कोई गर्म चीज़ आपके बॉडी पर टच हो जाएगी आपको पता चलेगा ना, तो वो जो रिसेप्टर्स हैं आपके बॉडी के अंदर, ठीक है, ये एक तरीके से T R P V one receptor है। आपको नाम याद रखना है, T R P V one एक हीट सेंसिंग रिसेप्टर है जो कि आपको पता लगाता है, आपकी बॉडी को पता लगाता है कि हाँ गर्मी है या ठंडी है। उसके बाद जो आर्डेम पैडोपोशन है, इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से दूसरा रिसेप्टर डिस्कवर किया है और ये रिसेप्टर का नाम है पीजो वन, ठीक है। यहाँ पर जो डेविड जूलियस है उन्होंने T R P V one receptor की डिस्कवरी करी है और आर्डेम आर्डेम पैटोपोशन ने पीजो वन की डिस्कवरी करी है। पीजो वन का मतलब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि जब भी कोई टच करता है आपको तो भी आपको एक तरीके से फीलिंग आती है, ठीक है। जब भी आपको कोई टच करेगा तो भी आपको एक महसूस होगा। तो यहाँ पर इसको लेकर जो एक तरीके से रिसेप्टर है वो पीजो वन रिसेप्टर है, आपको ध्यान रख सकते हो। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इन डिस्कवरीज की इंपॉर्टेंस क्या है, इन डिस्कवरीज की सबसे पहली इंपॉर्टेंस ये है कि आप लोग समझ सकोगे कि किस प्रकार से जो हीट है या फिर कोल्ड है वो एरिया में देखने को मिल रहा है। मान लो आपके बॉडी के अंदर ये रिसेप्टर्स ना हो, मान लो T R P one receptor आपके बॉडी के अंदर नहीं है, तो मान लो आप ठंड आने वाली है तो ठंड बढ़ जाएगी तो क्या होगा, आपकी बॉडी को पता चलेगा? बिल्कुल भी आपकी बॉडी को पता नहीं चलेगा कि ठंड आ गई है, और इसकी वजह से लोगों की डेथ भी हो सकती है। अब ये रिसेप्टर्स मौजूद हैं, इसकी वजह से आपको पता चलेगा कि हाँ भाई ठंड आ चुकी है, फिर उसकी वजह से आप लोग यहाँ पर क्या पढ़ोगे, कपड़े वपड़े पहनोगे ज़्यादा, और फिर उसके बाद उसी के अकॉर्डिंग सर्वाइव करोगे। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो रिसेप्टर्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर देखने को मिल जाता है, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद आज मैंने आर्टिकल काफ़ी तेज़ी से कवर किया, आपको मालूम होगा, ठीक है, क्योंकि आर्टिकल जो है ये रिसेप्टर वाला मैं पहले भी कवर कर चुका हूँ, इस वजह से मैंने थोड़ा तेज़ी से इसको कवर किया है। ओके, अब बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और हिस्ट्री आता है जीएस पेपर वन के अंदर। श्यामजी कृष्ण वर्मा काफ़ी चर्चा में है, तो हम डिस्कस करेंगे कौन थे ये श्यामजी कृष्ण वर्मा जी। अब यहाँ पे आप देख पाओगे न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने हाल ही में श्रद्धांजलि पे करी है। एक रिवोल्यूशनरी फ्रीडम फाइटर हैं श्यामजी कृष्ण वर्मा, इनकी एनिवर्सरी के ऊपर। तो चार अक्टूबर को इनकी एनिवर्सरी सेलिब्रेट करी गई, इस वजह से यहाँ पर इनको चर्चा में देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आप ध्यान रख सकते हो कि जो भी पर्सनैलिटी चर्चा में आती है उनका कॉन्ट्रीब्यूशन आप लोगों को ध्यान रखना है, क्योंकि यूपीएससी प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस इसी प्रकार के पूछे गए। अभी मैंने आपको सुबह एक एग्जाम्पल दिया था द हिंदू के वीडियो में कि महात्मा गांधी जी एक बहुत बड़े कंट्रीब्यूटर थे हमारे कंट्री के लिए, उन्होंने बहुत कुछ कंट्रीब्यूट किया है। और इसी प्रकार से दो हज़ार सात में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि जो महात्मा गांधी जी हैं इन्होंने सत्याग्रह मूवमेंट कब स्टार्ट किया था, मतलब कौन सी जगह से सबसे पहली बार स्टार्ट किया था इंडिया के अंदर। ये एक क्वेश्चन मैंने आपको डिस्कस भी किया था, ठीक है। और सारी चीज़ें मैं आप लोगों को हाल ही में बता चुका हूँ जब दो अक्टूबर को महात्मा गांधी जी की बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट किया गया। मैंने आपको सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी है कि यहाँ पर जो है सत्याग्रह मूवमेंट क्या था, प्लस नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या था, प्लस और क्या कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है, ये सब कुछ मैं डिस्कस कर चुका था। इस वजह से यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी आती है तो उसके बारे में पढ़ लिया करो, खासकर उनका कंट्रीब्यूशन क्या है उसको पढ़ लिया करो। तो जो श्यामजी कृष्ण वर्मा जी हैं, ठीक है, इनका जन्म हुआ था चार अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन में। कहाँ पर हुआ था? Mandvi town of Kutch district of Gujarat, Gujarat के अंदर इनका जन्म हुआ। और उसके बाद यहाँ पे बोला गया कि ये एक एक्सपर्ट थे संस्कृत और दूसरी लैंग्वेजेस के अंदर, संस्कृत में बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट थे। इनकी जो संस्कृत के अंदर नॉलेज थी ना वो बहुत ज़्यादा हाई थी। उसके बाद आप कह सकते हो इसी वजह से जो मोनियर विलियम थे, एक प्रोफेसर थे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के, इन्होंने यहाँ पर इनको देखा, इनका टैलेंट को देखा। उसके बाद यहाँ पर आप कह सकते हो जो श्यामजी कृष्ण वर्मा थे, इन्होंने एक तरीके से इंस्पायर थे बाल गंगाधर तिलक जी से, स्वामी दयानंद सरस्वती जी से, हर्बर्ट स्पेंसर से, तो इन लोगों से इंस्पायर्ड थे। प्लस यहाँ पर श्यामजी कृष्ण वर्मा ने फाउंड किया है इंडियन होम रूल सोसाइटी। आपको ध्यान रखना है यहाँ पर इन्होंने क्या फाउंड किया था, Indian home rule society, plus उसके बाद India House and the Indian sociologist, ये लंदन के अंदर फाउंड करा गया। उसके बाद एक बड़े वकील थे लंदन के अंदर, ये 1905 में आप कह सकते हो कि इनके ऊपर ही काफ़ी सारे चार्जेस लग गए, सेडिशन के चार्जेस लग गए, देशद्रोह के चार्जेस लग गए, क्योंकि इन्होंने कर्नल कॉलोनियल गवर्नमेंट के अगेंस्ट में काफ़ी सारी चीज़ें लिख दी थी।
ठीक है, अब यहाँ पर इन्होंने क्रिटिसिज्म फेस किया ब्रिटिश के द्वारा और उसके बाद यहाँ पर ये शिफ्ट हो गए कहाँ पर, इंग्लैंड से पेरिस में शिफ्ट हो गए, अपना मूवमेंट चलाते रहे। लेकिन क्या हुआ, जब पहला वर्ल्ड वॉर हुआ 1914 से लेकर 1918 के बीच में, उसके बाद यहाँ पर ये स्विट्जरलैंड जेनेवा में पहुंच गए इस वर्ल्ड वॉर को देखकर और वहाँ पर अपनी रेस्ट ऑफ द लाइफ निकाली। प्लस इनकी जो डेथ है वो 30 मार्च 1930 में हो चुकी थी, तो आपको ध्यान रखना है, देश आज़ाद भी नहीं हुआ था उससे पहले इनकी डेथ हो चुकी थी। अब बात करते हैं एनवायरनमेंट के आर्टिकल के ऊपर। आज का लास्ट आर्टिकल है वो भी एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और एनवायरनमेंट आता है जीएस पेपर 3 के अंदर। आर्टिकल में बात हो रही है इंडियन पीफोल के बारे में। ऑब्वियस ही बात है, पीफोल आप नाम समझ गए होंगे, एक पीकॉक के बारे में चर्चा हो रही है। आर्टिकल आप देख पाओगे डाउन टू अर्थ का है। क्यों चर्चा में? क्योंकि हाल ही में एक आदमी है जो कि एक तरीके से बुरी तरह से हिट किया गया इस पीकॉक के थ्रू। इस पीकॉक ने इतनी बुरी तरह से हिट किया कि उस व्यक्ति की डेथ हो गई है। तो यहाँ पर ये इसी वजह से पीकॉक चर्चा में इसके बारे में जान लो, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं, क्योंकि एनवायरनमेंट और इकोनॉमी का जो पेपर है वो सबसे ज़्यादा डायनामिक होता है यूपीएससी के अंदर, ये आप लोगों को मालूम होगा, मैं पहले भी बता चुका हूँ। आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखे होंगे तो अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन आप लोगों को इकोनॉमी के अंदर देखने को मिलते हैं, प्लस एनवायरनमेंट के अंदर देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं पीफॉल पीकॉक के बारे में। तो यहाँ पर इसका जो पीकॉक है इसका नाम पीफोल दिया गया है। एक तरीके से जो मेल वेराइटी है इसकी उसको पीकॉक ही बोला जाता है, फीमेल जो वेराइटी है उसको पी हैन बोला जाता है। इंडियन पीकॉक आज के टाइम पर नेशनल बर्ड है भारत का, आप लोगों को मालूम होगा। जो ये पी फोल ये वाले जो वैरायटी है बेसिकली यहाँ पर ये कौन सी फैमिली से बिलोंग करती है, फैजियंदे फैमिली से बिलोंग करती है, इसके बारे में आप लोग ध्यान रख सकते हो। आज के टाइम पर जो पी फॉल यानी ये वाला जो मोर है इसकी दो प्रजातियां आपको खासकर देखने को मिलेंगी, दो नहीं और भी प्रजातियां हैं जो कि देखने को मिलती हैं, जो रिकग्नाइजेबल प्रजातियां हैं। एक है ब्लू और इंडियन पीकॉक, ये इंडिया और श्रीलंका के अंदर देखने को मिलता है। एक है ग्रीन और जावनीज पीकॉक, ये आपको म्यांमार के अंदर देखने को मिलता है। ओके, उसके बाद हैबिटेट की बात करें तो कहाँ पर रहना ये पीकॉक पसंद करते हैं सबसे ज़्यादा। जो इंडियन पीफोल है ये भारत के अंदर तो है ही, क्योंकि नाम ही इंडियन पीफोल है, तो भारत के अंदर के साथ साथ पाकिस्तान के कुछ एरियाज़ में, श्रीलंका के कुछ एरियाज़ में ये एक तरीके से मोर आपको देखने को मिल जाएंगे। ओके, नाउ ये जो स्पीशीज़ हैं आज के टाइम पर बहुत सारी आपको केरला के अंदर देखने को मिलती हैं, आपको ध्यान रखना है। उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और ये मैंशन करी गई है, वो वो ये है कि ये जो मोर है ये एक तरीके से आराम से फॉरेस्ट के अंदर रह सकते हैं, फॉरेस्ट एजेस पर यानी जंगलों के किनारे, प्लस उसके बाद कल्टीवेटल एरियाज पर भी रह सकते हैं, तो आप लोग ध्यान रखना है इसके बारे में। उसके बाद इस मोर के रिगार्डिंग बहुत सारे कंसर्न्स हैं, बहुत सारी दिक्कत क्या है, देखो ये कहीं ना कहीं जो मोर है ना ये फार्मर्स के धान के लिए काफ़ी हद तक खतरा पैदा होता है। ठीक है, मतलब खतरा है ये मोर एक तरीके से फार्मर्स की जो धान है उसको बर्बाद करते हैं और उनके जो सीड्स हैं उनको डिस्ट्रॉय करते हैं। इसी वजह से मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट निकल कर आता है। जब भी मोर फार्मर के खेत में पहुंचेगा तो फार्मर क्या जाएगा, उसको भगाने की कोशिश करेगा, लेकिन कभी कभी मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट इन दोनों का विवाद हो जाता है और इसकी वजह से कभी ह्यूमन की डेथ हो जाती है या फिर कभी जानवर की डेथ हो जाती है। तो मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिलता है, एक कंसर्न ये है। उसके बाद जो एग्रीकल्चर लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है। डिफॉरेस्टेशन मतलब पेड़ वेड़ की लगातार कटाई हो रही है, इसकी वजह से इन ये जो पीकॉक है इनको खतरा है।
उसके बाद आज के टाइम पर जो ये पी फॉल है ये लगातार बढ़ रही है, लेकिन आप देख पाओगे जो क्लाइमेट चेंज है आज के टाइम पर ये भी एक बहुत बड़ी दिक्कत देखने को मिलेगा। जो ये ग्रोइंग पॉपुलेशन पी फॉल्स की ये सिग्नल है क्लाइमेट चेंज का, और यहाँ पर आप कह सकते हो कि आज के टाइम पर ये एक तरीके से जो ये पीकॉक हैं खासकर ड्राई कंडीशंस में रहना मतलब पसंद करती हैं, ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हो। काफ़ी सारे कंसर्न्स वाली बात भी देखने को मिल रही है। प्रोटेक्शन स्टेटस के बारे में बात करें तो आईयूसीएन के अंदर इन पीकॉक को लीस्ट कंसर्न कैटेगरी के अंदर डाला गया है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंदर शेड्यूल वन के अंदर है, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर आप लोग ध्यान रखना ये कंसर्न्स के बारे में क्या क्या इसके रिगार्डिंग कंसर्न्स हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। I hope आपको सभी आर्टिकल अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। नाम याद रख सकते हो कि ये पीकॉक का नाम क्या है। ये छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है जो डायरेक्टली पूछी जा सकती है प्रीलिम्स में, बाकी ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। वीडियो हमने थोड़ा शॉर्ट में जल्दी से खत्म कर दिया है आज, और यहाँ पर कोई मिस्टेक हुई हो तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा इग्नोर करना आज, क्योंकि आ, मतलब काफ़ी मतलब सही से मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया हूँ आज, मुझे खुद ऐसा लग रहा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, थोड़ा सा मैनेज कर सकते हो आप आज। फिर उसके बाद हम लोग रेगुलर बेसिस पर जैसे वीडियो आता है वो आता रहेगा। आज थोड़ा सा हम लोग लेट भी हो चुके हैं, उसकी वजह से थोड़ा सी और दिक्कत हो रही है, और बाकी जो प्रॉब्लम है जल्दी से ठीक हो जाए तो मैं सही से वीडियो रिकॉर्ड कर पाऊँ। आज के टाइम पर दिक्कत बहुत हो रही है, तो मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि जल्द से जल्द ठीक हो जाए आँख, फिर उसके बाद हम लोग एक प्रॉपरली वीडियो को रिकॉर्ड करा करेंगे। उसके बाद जो भी आर्टिकल आपके रह जाते हैं, देखो आर्टिकल अभी फिलहाल आपका Daily Current Affairs का कोई भी आर्टिकल मिस नहीं है। द हिंदू में एक दो आर्टिकल आपके पीछे चल रहे हैं, वो भी मैं कवर कर दूंगा। संडे में ज़रा आपका बैकलॉग पूरा हो जाएगा, ये भी आप लोग ध्यान रखना। ओके ना इसी के साथ करते हैं लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।